हेलो फ्रेंड्स, आज हम ग्रामर पोर्शन करने वाले हैं। ग्रामर पोर्शन में नाउन एक टॉपिक है। नाउन का मतलब होता है संज्ञा। तो यहाँ पे क्वेश्चन ऐसे आता है कि fill in the blanks with the most appropriate noun of option, यानी आपको कुछ ऑप्शन दिए गए हैं क्वेश्चन के और उसमें से जो सबसे बेस्ट होगा नाउन उसको आपको भरना है। तो there is no dash in the hall, यानी कि हॉल में कुछ भी नहीं बचा हुआ है। तो क्या नहीं बचा हुआ है? तो प्लेस, तो प्लेस जो है यानी हॉल में जगह नहीं है, तो ये अप्रोप्रिएट नाउन नहीं है। और दूसरा है हॉल में, क्योंकि अगर हॉल है तो हॉल में जगह तो होगी ही होगी। और तीसरा है वेकेंट, वेकेंट का मतलब खाली, यानी there is no vacant in the hall, तो ये ऑप्शन अप्रोप्रिएट नहीं है, कोई मीनिंग नहीं आ रही है और बिजनेस यहाँ पे होगा नहीं। तो यहाँ पे हो जाएगा रूम, कि हॉल में कोई भी रूम नहीं है। I expressed my deep dash at his mother's death. Expressed यानी व्यक्त किया, माई डीप यानी गहराई, मदर्स डेथ यानी उसकी माता के मृत्यु पर मैंने बहुत ही गहरी व्यक्त की। तो क्या गहरी व्यक्त किया? एंगर, गुस्सा नहीं, कोई मरने पर गुस्सा नहीं हो सकता है। मर्सी यानी दया दिखाई, ये भी नहीं होगा। हो जाएगा सॉरो, कि उसकी माता के मरने पर मुझे बहुत दुख हुआ। Dash was a great king, वह, अ, महान राजा थे जो कि सभी लोगों के, अ, सभी देशों के लोगों के द्वारा याद किए जाएंगे। यहाँ भरना है प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन क्या होता है? किसी विशेष व्यक्ति का जगह का नाम। तो सीता ग्रेट किंग नहीं थी, सीता महिला है। राजपूत, राजपूत यहाँ पे लिखा हुआ है, कोई भी आप अगर राजपूत की बात करें तो इसमें जितने भी राजपूत राजा हैं सभी आ जाएंगे, तो कोई विशेष तो यहाँ पे रहा नहीं, कोई पार्टिकुलर नाम अगर रहता तो ये हो सकता था। सोल्जर यानी सैनिक, सैनिक तो कोई ग्रेट किंग होते ही नहीं है, वो तो सैनिक होते हैं, राजा के अंदर काम करते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा Akbar. A dash of players was cheering on the playground. Cheering का मतलब होता है उत्साह बढ़ाना, तो प्लेयर्स जो है प्लेग्राउंड पर उत्साह बढ़ा रहे थे। और जब भी बात प्लेयर्स की आ जाती है तो प्लेयर्स टीम में होते हैं, तो ये हो जाएगा टीम। पेयर नहीं होगा क्योंकि पेयर होता है जोड़ा, इसमें दो ही होते हैं, जबकि प्लेयर्स की संख्या 14-15 के पार ही रहती है। पैक भी नहीं होगा, पैक का यूज मेन रूप से ताश की गड्डी में करते हैं। बंडल का यूज हम लोग गुच्छे में करते हैं, जैसे चाबी का गुच्छा होता है जिसमें 4-5 चाबियां होती हैं, तो प्लेयर्स में टीम होगा। A dash of parrots flew high in the sky. Parrots यानी पक्षी, यानी पैरेट्स जो है आकाश में ऊंची उड़ रही है। तो जब भी पक्षियों की बात आती है तो हम लोग फ्लॉक का यूज करते हैं। फ्लॉक शब्द इनके लिए यूज होता है, इनका जो समूह होता है उसको रिप्रेजेंट फ्लॉक करता है। बंच का यूज गुच्छे में करते हैं, जैसे bunch of grapes, bunch of की। हर्ड का अगर इस्तेमाल करते हैं तो हम लोग जानवरों के लिए करते हैं, जानवरों के समूह के लिए। We saw dash of lions at the sanctuary. हमने सेंचुरी में बहुत सारे लायंस को देखा। तो जब लायंस की बात करें तो यहाँ पे प्राइड का इस्तेमाल होता है। लायंस के समूह को बताने के लिए प्राइड का इस्तेमाल होता है। हर्ड का उपयोग काउ ऐसे कर सकते हैं। फ्लॉक का उपयोग बर्ड के लिए होगा। ट्रूप का उपयोग भी दूसरे चीज़ के लिए होता है। और लायंस की बात करें तो यहाँ पे प्राइड का उपयोग होगा। आगे है he has a fantastic dash of coins and stamps. Fantastic यानी शानदार, उसके पास शानदार कॉइन्स और स्टैम्प्स के क्या है। तो पैकेज, पैकेज एक तरह से पैक रहती है, उसमें कुछ सामान रहते हैं, ये नहीं होगा। बास्केट यानी टोकरी, तो क्या उसके पास कॉइन्स की और स्टैम्प की टोकरी है, तो ये नहीं होगा। ग्रुप नहीं होगा। ग्रुप आप मान लीजिए कि कुछ लोग होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं, उसका ग्रुप होता है, तो उसके पास कलेक्शन है कि उसने कॉइन्स, जो कि मान लीजिए फैंटेस्टिक है, तो कॉइन तो सबके पास होता है, लेकिन उसके पास कुछ रेयरर होगा, कुछ अलग होगा, उसके पास स्टैम्प के कलेक्शन भी अलग होंगे, इसीलिए वो कलेक्शन है, उसने कलेक्ट करके अलग-अलग जगह से रखा है। I sent a dash of fruits for my sister. मैंने अपनी बहन को फल भेजे। फल किस चीज़ में भेजे, तो बकेट में। बकेट में फल कैसे भेज सकते हैं, तो ये नहीं होगा। ड्रम में, ड्रम तो बहुत बड़ा हो गया, उसमें भी फल नहीं भेज सकते हैं, तो बास्केट यानी एक टोकरी में अपनी बहन को फल भेजे। I am unable to locate my new dash of school shoes. यानी कोई व्यक्ति है जो कि जूता खरीद कर आया है, लेकिन अब वो उसे कहाँ रख दिया है उसे पता ही नहीं चल रहा है। तो जूता कितने होते हैं, दो, एक लेफ्ट, एक लेफ्ट पैर का, एक राइट पैर का, तो जूता होता है दो, लेकिन उसका पेयर हो जाता है एक, यानी एक जोड़ा जो, एक, आ, जोड़ा जूता और उसमें दो जूते आते हैं, तो पेयर ऑफ शू हो जाएगा। चूज द ऑड वन, इन सब में से ऑड कौन है, तो फॉक्स जानवर है, लियोपर्ड भी जानवर है और शेर भी जानवर है। पिजन एक पक्षी है, पिजन यहाँ पे अलग हो जाएगी, मतलब कबूतर। चूज द ऑड वन, इन सब में से भी ऑड कार, कार का उपयोग भी हम लोग सड़क पर चलने के लिए करेंगे, ट्रांसपोर्टेशन की काम आएगी। शिप भी ट्रांसपोर्ट ही करती है और स्टीमर भी चलती ही है। तो केतली, केतली का उपयोग चाय को रखने के लिए होता है, तो ये ऑड हो जाएगी।
There is a dash over the Ganga, Ganga पर क्या है, यानी गंगा जी के ऊपर क्या है, तो एंशिएंट यानी गंगा जी के ऊपर प्राचीन है, नहीं होगा। यूनिवर्स, तो गंगा के ऊपर क्या ब्रह्मांड है, ये भी नहीं होगा। बिलीफ, गंगा के ऊपर विश्वास है, तो ये नाउन सुटेबल नहीं है। और है तो ब्रिज ओवर गंगा, ये सुटेबल ऑप्शन हो जाएगा कि गंगा के ऊपर पुल है। Once man trash is another man's, trash का मतलब होता है कचरा, और ये बहुत, अ, पुरानी कहावत है इंग्लिश में कि अगर कोई एक व्यक्ति का कोई चीज़ एक व्यक्ति के लिए अगर कचरा है तो दूसरे के लिए वो ट्रेजर बन जाएगी, खजाना बन जाएगी। Little child would have drowned, drowned का मतलब डूब गया होता, वह छोटा बच्चा डूब गया होता। But for the life guard यानी जीवन रक्षक, जीवन को बचाने वाला आ गया। At the dash of time, at the nick of time यानी समय के एंड टाइम पे वो आ गया। अगर ऐसी कंडीशन को हम लोग बताते हैं कि यानी कि अगर ज़रा से भी चूक हो जाती तो बच्चा, तो बच्चा भी पूरी तरह से डूब जाता, तो यहाँ पे हो जाएगा निक ऑफ टाइम यानी कि तुरंत वो आ गया एंड टाइम पे। He was dash on time, he is always very punctual. तो इस लाइन से हम पता करेंगे कि यहाँ पे क्या होगा। वेरी पंचुअल का मतलब होता है जो नियम का बहुत बड़ा पाबंद होता है, तो यहाँ जो व्यक्ति नियम का बहुत बड़ा पाबंद होता है, he was dash on time, यहाँ पे हो जाएगा स्पॉट ऑफ टाइम यानी कि वो बिल्कुल ही समय पर हाजिर होने वाला है, on spot of time. Well नहीं होगा, यहाँ पे वेल सूट नहीं करेगा कि टाइम का ठीक है। एग्जैक्ट ऑन टाइम यानी समय पर आ गया। स्पॉट होगा, स्पॉट का मीनिंग ज़्यादा गहरा है कि समय पर हाजिर हो जाता है क्योंकि वो बहुत ही पंचुअल है। I will do this job as it is right up my street, मैं ये काम करूँगा क्योंकि it is right up my street. Street का शब्द का प्रयोग यहाँ पे इसलिए होता है क्योंकि कोई व्यक्ति वो काम तब करेगा जबकि वह उसमें पूरी तरह से माहिर हो। यहाँ पे कहा जा रहा है कि मैं ये काम करूँगा क्योंकि मुझे इस काम की पूरी की पूरी जानकारी है। तो ये भी अंग्रेजी की एक बहुत बड़ी आइडम है जो कहती है कि I will do this job as it is right up my street, यानी ये पूरी तरह से मेरे बस में है और मेरे पास इसकी पूरी जानकारी है। आगे बढ़ते हैं। He has made a major dash of that simple problem, यानी कि उसने एक सामान्य सी प्रॉब्लम का एक बड़ा सा टास्क बना लिया, बड़ा सा मुद्दा बना लिया। तो यहाँ पे जॉब नहीं होगा, प्रोजेक्ट भी नहीं होगा। सिंपल प्रॉब्लम का उसने एक बड़ा सा मुद्दा बना लिया, टास्क बना लिया। Bring me a dash of water, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सम ग्लास। सम ग्लास में कैसे पानी लाया जा सकता है, यानी कुछ ग्लास में। A piece of glass, glass के एक टुकड़े में पानी कैसे लाया जा सकता है। ऑल ग्लास यानी सभी ग्लास, ये भी नहीं होगा। तो bring me a glass of water, मेरे लिए एक ग्लास पानी लाओ।
I am looking for dash for the windows, यानी खिड़कियों के लिए मैं क्या देख रहा हूँ, तो मैं खिड़कियों की बात हो रही है, विंडोज़ है तो काफ़ी सारे शीशे लगेंगे। अ ग्लास, अ ग्लास तो नहीं होगा। मेनी ग्लासेस, मेनी ग्लासेस इसलिए नहीं होगा क्योंकि जब यहाँ पे मेनी लग ही गया है तो यहाँ पे तो ग्लास होना चाहिए था, यानी बहुत सारी ग्लासेस। सम ग्लासेस, तो यहाँ पे अगर सम लग ही गया है तो ग्लासेस की क्या ज़रूरत है, कुछ ग्लास की ज़रूरत है तो कुछ में तो कुछ कुछ आ ही जाएंगे, लेकिन ग्लासेस यानी कुछ भी चाहिए और ग्लासेस भी चाहिए, ये तो शब्द ही गलत है। सम ग्लास, मुझे कुछ ग्लास चाहिए, ग्लास है ही उसमें कुछ लग गया तो मुझे कुछ ग्लास चाहिए। This chair seems to be made of, ये कुर्सी मुझे लग रही है कि इस चीज़ की बनी हुई है लेकिन ये बनी हुई नहीं है। तो आयरन्स, आयरन्स की कैसे बनी हो सकती है, लोहों की बनी है, या तो लोहे की ही बनी है, लोहों तो यहाँ पे नहीं होगा। एन आयरन, तो क्या एक आयरन की बनी है, आयरन क्या है, एलिमेंट है, एक आयरन की कैसे बन सकती है। सम आयरन यानी कुछ आयरन की बनी है, कुछ आयरन की कैसे बनी हो सकती है, अगर बनी होगी तो पूरी बनी होगी। तो ये आयरन सिर्फ आयरन होगा, यानी आयरन एलिमेंट की उसे ऐसा लग रहा था कि बनी है लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। Choose the odd one out, इससे भी ऑड निकालना है। तो वीट यानी गेहूं, बार्ली भी उसी कैटेगरी में आता है। पैडी यानी राइस, तो यहाँ पे मस्टर्ड हो जाएगा, सरसों अलग। Christopher Columbus set out to discover new, Christopher Columbus कौन थे, तो ये थे समुद्र यात्री आप कह सकते हैं, जिन्होंने खोज की थी अमेरिका की। हालांकि ये आए थे भारत खोज करने के लिए, लेकिन इनका डायरेक्शन चेंज हो गया और ये अमेरिका चले गए थे। वो क्या डिस्कवर करने के लिए निकले थे, तो कंट्री नहीं, देश खोजने के लिए वो नहीं निकले थे, टाउन खोजने के लिए भी नहीं निकले थे, गांव खोजने के लिए भी नहीं, वो लैंड खोजने के लिए निकले थे कि और कहाँ कहाँ पे लैंड है उसकी खोज करनी है। We believe in immortality of the, immortality का मतलब होता है अमरणशील, जो कभी मरता नहीं है, अमर रहता है। तो अमर कौन होती है, सोल नहीं। यूनियन यानी एकता, एकता अमर रहती है, ये भी अमर नहीं रहती है। वेब यानी कि बवंडर, क्या ये अमर रहेगी? सोल, यहाँ पे सोल का मतलब होता है अकेला, तो क्या ये अमर रहेगी? तो साउल, साउल का मतलब होता है आत्मा, आत्मा हमेशा अमर रहेगी। I banged my dash on the floor, यानी बैंग का मतलब होता है मारा, फ्लोर यानी फर्श पर, तो मैंने फ्लोर पर मारा, तो टो, मैंने अपने पैर से फ्लोर पे हिट किया, मारा। Choose the odd one out, woman lady girl, तो यहाँ पे ऑड हो जाएगा क्या, मैन। दोस्तों इसका पूरा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट हुआ। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।